तो भाइयों जैसे कि मैंने यहाँ पर इंस्टाग्राम को ओपन किया, ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर मैं इस प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर इस पोस्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड भाइयों यहाँ पर मैं इस एरो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर हमें नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलता है एडवांस सेटिंग्स, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है Schedule This Post. तो भाइयों यदि आपको अभी तक ये ऑप्शन नहीं मिला है Schedule This Post तो फिर किस तरीके से मिलेगा, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और आपको बताते हैं कि आखिरकार Schedule This Post option आपको कैसे मिलेगा। उससे पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि आखिरकार Schedule This Post option है क्या। तो भाइयों इसकी मदद से अब आप यहाँ पर आपने किसी भी पोस्ट को शेड्यूल कर पाओगे। शेड्यूल करने से होगा क्या कि जैसे कि मान लो कि आपको अपनी फ़ोटो कल पोस्ट करनी है इंस्टाग्राम पर, तो यहाँ पर सिंपली आप आज ही इसको शेड्यूल कर सकते हो कि कल आपको कितने टाइम फ़ोटो को पोस्ट करना है इंस्टाग्राम पर। तो यहाँ पर वो जैसे ही आप शेड्यूल कर दोगे ऑटोमेटिकली उतने टाइम ही मतलब इंस्टाग्राम पर आपकी फ़ोटो पोस्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब ये होता है कि आप शेड्यूल करोगे कैसे। अब भाइयों मैं आपको बताता हूँ कि यदि अभी तक आपको शेड्यूल ऑप्शन नहीं मिला तो फिर कैसे मिलेगा। तो भाइयों उसके लिए सिंपली आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर अपनी मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग ओपन करने के बाद भाइयों सिंपली आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है ऐप्स। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ ए पी पी एस, इस तरीके से आपको लिखकर सर्च कर देना है। तो यहाँ पर दूसरे नंबर पर जो आपके सामने ऑप्शन आएगा ऐप्स, आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको इस मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड भाइयों यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है इंस्टाग्राम। तो यहाँ पर ये इंस्टाग्राम आ जाएगा, आपको इस पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर एक बार क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है क्लियर डेटा। तो सिंपली आपको इसी क्लियर डेटा पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस क्लियर डेटा के ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, एक है यहाँ पर क्लियर कैच, एक है क्लियर ऑल डेटा। आपको यहाँ पर क्लियर कैच के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको बैक चले आना है। उसके बाद भाइयों यहाँ पर आपको इस प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है इंस्टाग्राम। जैसे कि मैंने यहाँ पर इंस्टाग्राम सर्च कर लिया हुआ है। तो भाइयों यहाँ पर आपको देखना है कि इंस्टाग्राम में कोई अपडेट तो नहीं आया है। यदि यहाँ पर आपको कोई भी अपडेट का ऑप्शन शो होता है तो आपको तुरंत अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको इंस्टाग्राम ओपन करके एंड वहाँ पर किसी एक पोस्ट को मतलब आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको चेक कर लेना है तो इंस्टाग्राम पर वो जो शेड्यूल्ड का ऑप्शन है वो आ जाएगा। यदि फिर भी भाइयों नहीं आता है तो अब आपको क्या करना है, तो सिंपली यहाँ पर आपको फिर से ही प्ले स्टोर पर आना है एंड यहाँ पर आपको सर्च बार में फिर से इंस्टाग्राम सर्च करना है। तो आप देखोगे कि यहाँ पर मेरे इंस्टाग्राम में बीच में यहाँ पर लिखा हुआ है बीटा, इंस्टाग्राम ब्रैकेट में बीटा लिखा हुआ है, क्योंकि मैंने यहाँ पर इंस्टाग्राम का बीटा वर्जन ज्वाइन करके रखा हुआ है।
तो भाइयों आपको भी यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर नीचे का ऑप्शन है लीव, यहीं पर होगा ज्वाइन का ऑप्शन, आपको ज्वाइन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर लिखा होगा ज्वाइन आ बीटा वर्जन। तो जैसे ही आप बीटा वर्जन ज्वाइन कर लोगे उसके बाद आपको यहाँ से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद आपको 10 15 20 मिनट बाद यहाँ पर आना है। तो फिर से आप देखोगे इंस्टाग्राम सर्च करके तो यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ जाएगा एंड यहाँ पर लिख कर आ जाएगा बीटा। तो भाइयों जैसे ही यहाँ पर कोई भी अपडेट आता है आपको तुरंत अपडेट कर लेना है। अपडेट करने से होगा क्या, क्योंकि भाइयों इंस्टाग्राम पर जो भी न्यू फीचर आते हैं वो सबसे पहले जो लोग बीटा वर्जन ज्वाइन करके रखते हैं उनको दिए जाते हैं। तो भाइयों जो यदि आप बीटा वर्जन ज्वाइन कर लोगे तो यहाँ पर जो ये ऑप्शन आया है Schedule This Post, तो ये ऑप्शन भी नया ही है, तो हो सकता है कि आपको भी बहुत ही जल्द मिल जाए। और भाइयों मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ कि मैंने यहाँ पर देखिए कि मैंने इंस्टाग्राम का बीटा वर्जन ज्वाइन करके रखा हुआ है, लेकिन भाइयों यहाँ पर मुझे इस वाले अकाउंट पे जो है तो यहाँ पर ये मिला हुआ है Schedule This Post, लेकिन भाइयों मैं यहाँ पर आपको दूसरा अकाउंट ओपन करके दिखा देता हूँ। तो भाइयों जैसे कि मैंने यहाँ पर इस दूसरे वाले अकाउंट को ओपन किया तो सिंपली यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि मैं यहाँ पर इस प्लस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर पोस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ, एक फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ एंड भाइयों कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैं आ गया एंड यहाँ पर नीचे एडवांस सेटिंग पर जैसे ही मैंने क्लिक किया तो भाइयों यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि कोई भी Schedule This Post का ऑप्शन नहीं मिला है। तो भाइयों इसका मतलब ये भी हो सकता है कि कुछ चुनिंदा आईडी पर ही अभी यहाँ पर जो ये Schedule This Post का ऑप्शन है दिया गया हो, तो बस आपको थोड़ा वेट करना है, आपको भी बहुत ही जल्द ये ऑप्शन मिल जाएगा। तो भाइयों मैंने आपको जो बता दिया कि आपको प्ले स्टोर पर जाकर बीटा वर्जन ज्वाइन कर लेना है एंड यहाँ पर आपको इसको अपडेट करते रहना है। जैसे ही आप अपडेट करते रहोगे तो आपको भी ये ऑप्शन बहुत ही जल्द मिल जाएगा। मुझे अभी इस आईडी पर नहीं मिला है, लेकिन मुझे पूरी उम्मीद है कि जल्द से जल्द इस आईडी पर भी मुझे इंस्टाग्राम पर Schedule This Post का ऑप्शन मिल जाएगा। तो बस यही तरीका है इंस्टाग्राम पर Schedule This Post option पाने का। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को LIKE करना। तो यार तब तक के लिए बाय।